गिधवा परसदा पक्षी महोत्सव के समापन दिवस पर मुख्यमंत्री ने किया एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए के कार्यों का लोकार्पण एवं शिलान्यास। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज नकटा गिधवा परसदा पर प्रवास के दौरान कुल एक सौ अट्ठावन करोड़ तिरालीस लाख रुपए के विकास कार्यों का लोकार्पण एवं भूमि पूजन किए। लोकार्पण के 16 कार्य लागत राशि 124 करोड़ इक्यासी लाख उनचालीस हजार, भूमि पूजन के कुल सैंतीस कार्य लागत राशि तैंतीस करोड़ इकसठ लाख सतहत्तर हजार रुपए शामिल है। बेमेतरा जिले के नवागढ़ तहसील के ग्राम गिधवा परसदा में हमर चिरई हमर चिनारी के अंतर्गत तीन दिवसीय पक्षी महोत्सव के समापन समारोह में शिरकत करने प्रदेश के मुखिया भूपेश बघेल पहुंचे। गिधवा परसदा जलाशयों में विगत 25 सालों से विदेशी पक्षी आ रहे हैं। यूरोप अफ्रीका महाद्वीप से हजारों मील समुद्र पार कर पक्षी आते हैं। इसमें दो बड़े जलाशयों में देशी व विदेशी 150 प्रजाति के पक्षी आते हैं। अक्टूबर से फरवरी तक निवास रहता है। यहाँ की आर्द्र भूमि और यहाँ का भोजन पक्षियों को अपनी ओर आकर्षित करता है। इन पक्षियों का संरक्षण व भोजन उपलब्ध होता है। गिधवा परसदा की पहचान अब देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी होने लगी है। INBCN NEWS के लिए छत्तीसगढ़ बेमेतरा से विजय देश लहरे की रिपोर्ट।